Hey guys, welcome to our YouTube channel. So friends, आज के वीडियो में मैं आपको इजी वे में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी कि आप अपने मोबाइल से ही एचडी क्वालिटी में Professional Thumbnail kaise bna सकते हैं। हमारे थंबनेल का होना अट्रैक्टिव बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि उसी से क्लिक आते हैं और हमारे चैनल पर व्यूज़ और सब्सक्राइब भी उसी से बढ़ते हैं। सो friends, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आगे आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो friends, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
YouTube Thumbnail बनाने के लिए हम pixel lab ऐप का यूज़ करेंगे। इस ऐप को आप इजीली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम pixel lab ऐप ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके टेक्स्ट को डिलीट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, इमेज साइज पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके YouTube thumbnail सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे बैकग्राउंड टेम्पलेट मिल जाएंगे। आप चाहे तो इसको यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो यहाँ पे क्लिक करके कलर पे क्लिक करके आप कलर भी चूज़ कर सकते हैं। ग्रेडियंट कलर आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ कलर पे क्लिक करके ये सब कलर भी चूज़ कर सकते हैं। मैं एक ब्लैक कलर चूज़ कर लेती हूँ। उसके बाद यहाँ टिक पे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इंपोर्ट पे क्लिक करके गैलरी से पीएनजी फ़ोटो अपना सिलेक्ट कर लेंगे। मैंने ये फ़ोटो सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद हम इसको यहाँ से क्रॉप भी कर सकते हैं। उसके बाद आप चाहे यहाँ से इसको रोटेट भी कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इसको इस तरह तरीके से एडजस्ट कर लेंगे, यहाँ पे सेट कर लेंगे। इसके बाद हम ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, लिखेंगे जिस भी टॉपिक पे हम अपना थंबनेल बना रहे हैं। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे। मैंने लिख लिया है। उसके बाद यहाँ डन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ से इसका फ़ॉन्ट सिलेक्ट करेंगे। फ़ॉन्ट पे क्लिक करके मैंने ये आर्म रेस्टलर वाला फ़ॉन्ट सिलेक्ट किया है। उसके बाद हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ से इसका साइज भी बड़ा कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसका यहाँ पे साइज बड़ा कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे और इसका कलर हम ब्लैक चूज़ कर लेंगे अभी तो।
उसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, शेप में क्लिक करेंगे और इसी के बराबर स्क्वायर शेप एक सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरीके से हम यहाँ पे इसको सेट करेंगे। उसके बाद यहाँ टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ हम बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ से इसको टू बैक कर लेंगे। इसके बाद हम फॉन्ट का स्टाइल जो है वो चेंज करेंगे। हम यहाँ पे इसको सिलेक्ट करते हैं फॉन्ट को। उसके बाद नीचे में आपको बी वाला ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर हम क्लिक करेंगे और इसको इस तरीके से सेट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे टिक पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम इस पे क्लिक करेंगे और नीचे स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे जाएंगे, स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे, इसको इनेबल कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ जिस भी कलर का स्ट्रोक चूज़ करना चाहते हैं आप चूज़ कर सकते हैं। मैं स्ट्रोक ये वाला चूज़ करती हूँ। इसके बाद इस तरीके से इसको हम बढ़ा लेंगे। इसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे। दोबारा हम इसी तरह से टेक्स्ट को लिखेंगे और इसका शेप देंगे। सेम इसी तरह से मैंने इसको दोबारा लिखा है। उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इस शेप को जो है वो लॉक कर लेंगे ताकि ये हिले ना। उसके बाद हम दोबारा यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम इस पे क्लिक करेंगे और ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से स्ट्रोक चूज़ कर लेंगे। स्ट्रोक पे क्लिक किया, उसके बाद इसको इनेबल करेंगे। उसके बाद हम यहाँ से कलर चूज़ कर लेते हैं। मैंने ये कलर चूज़ किया है। उसके बाद हम इसको यहाँ से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने इस तरह से इसको यहाँ पे किया। उसके बाद हम यहाँ पे टिक पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम दोबारा इसी तरीके से टेक्स्ट को लिखेंगे और इसका शेप देंगे। मैंने दोबारा इसको इस तरीके से हमने शेप दिया है और लिखा है। अगर मैं एक एक करके सब बताती तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, इसीलिए मैंने आपको सिर्फ एक ही करके दिखाया है। उसके बाद हम फिर से प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम दोबारा से यहाँ टाइप कर लेंगे। मैंने टाइप कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ नीचे में जाके यहाँ से हम फ़ॉन्ट सिलेक्ट कर लेंगे। मैंने ये वाला फ़ॉन्ट सिलेक्ट किया है ब्लॉगर सेंस बोल्ड का। उसके बाद हम ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ से इसका साइज़ जो है बड़ा छोटा कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसका साइज़ बड़ा कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम इसका भी स्ट्रोक जो है वो बढ़ा लेते हैं। यहाँ मैंने स्ट्रोक पे क्लिक किया, इसको इनेबल किया। उसके बाद मैं ये वाला कलर स्ट्रोक जो है यूज़ की हूँ, ये वाला कलर। उसके बाद मैं इसको यहाँ से कम ज़्यादा कर सकती हूँ इस तरीके से। उसके बाद मैंने यहाँ टिक पे क्लिक किया।
इसके बाद आप चाहे तो यहाँ से इसका इनर शैडो भी दे सकते हैं। मैंने इनर शैडो पे क्लिक किया है। उसके बाद आप इस तरीके से एडजस्ट करके इनर शैडो इसका दे सकते हैं। मैंने इस तरीके से इसका इनर शैडो भी दे दिया है ऐसे। उसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप चाहे तो अपने फ़ोटो पे स्ट्रोक या शैडो भी दे सकते हैं। हम फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ नीचे जाकर हम इस पे शैडो देते हैं। शैडो पे क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे। इस तरीके वाइट शैडो हम चूज़ कर लिए हैं। उसके बाद हम इस तरीके से इस पे शैडो देंगे। उसके बाद हम टिक पे क्लिक करेंगे। आप चाहे तो यहाँ से इसको सेव भी दे सकते हैं। हम प्लस वाले आइकन पे क्लिक करेंगे, शेप में क्लिक करेंगे। स्क्वायर शेप मैंने चूज़ किया है। उसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ से इस तरीके से इसको बड़ा कर लेना है। आपको यहाँ पे रोटेट का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस तरीके से इसको रोटेट कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसको सेट कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ टू बैक पे क्लिक करेंगे। इसका हम चाहे तो कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर हम क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे। आप चाहे तो कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। मैंने ये कलर चूज़ कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे। अब आप चाहें तो यहाँ से आ, आप इसका शैडो भी दे सकते हैं। इस पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे इसको स्ट्रोक देंगे, इसको इनेबल कर देंगे और इस तरीके से हम इसका स्ट्रोक बढ़ा लेंगे। उसके बाद हम यहाँ टिक पे क्लिक करेंगे। अब हमारा थंबनेल जो है वो बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसको गैलरी में सेव करेंगे। इस पे हम क्लिक करेंगे, सेव एज इमेज पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करके इसको पीएनजी में कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको हाई कर लेंगे। उसके बाद हम सेव टू गैलरी में क्लिक कर देंगे। सो फ्रेंड्स, हमारा इमेज जो है वो गैलरी में सेव हो चुका है।
आई होप आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आगे आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।